बहुत समय पहले की बात है, किसी गाउं में एक किसान रहता था, वह रोज भोर में उठकर दूर ज़र्नों से स्वक्ष पानी लेकर जाया करता था, इस काम के लिए वह अपने साथ दो बड़े घड़े लेकर जाता था, जिने वो डंडों में बांध कर अपने कंधों पर दोन साल से चल रहा था, सही घड़े को इस बात का घमंड था, कि वो पूरा का पूरा पानी घर पहुचाता है, और उसके अंदर कोई कमी नहीं है, वहीं दूसरी तरफ फूटा घड़ा इस बात से सर्मिंदा रहता था, कि वो आधा पानी ही घर पहुचा पाता है, फूटा घड ये सब सोच कर बहुत परसान रहने लगा और एक दिन उससे रहा नहीं गिया उसने किसान से कहा मैं खुद पर सर्मिंदा हूँ और आप से च्छमा माँगना चाहता हूँ क्यों? किसान ने पूछा तुम किस बार से सर्मिंदा हो? शायद आप नहीं जानते पर मैं एक जगह से फूटा हुआ हूँ और पिछले दो साल से मुझे जितना पानी घर पहुचाना चाहिए था बस उसका आधा ही पहुचा पाता हूँ मेरे अंदर ये बहुत बड़ी कमी है और इस वज़ा से आपकी मेहनत बरबाद होती रहती है फूटे घड़े ने दुखी होते हुए कहा किसान को घड़े की बात सुनकर थोड़ा दुख हुआ और वह बोला कोई बात नहीं मैं चाहता हूँ कि आज लोटते वक्त तुम रास्ते में पढ़ने वाले सुन्दर फूलो को देखो घड़े ने वैसा ही किया वो रास्ते भर सुन्दर फूलों को देखता आया ऐसा करने से उसकी उदासी कुछ दूर हुई पर घर पहुस्ते पहुस्ते फिर उसके अंदर से आधा पानी गिर चुका था वो मायूस हो गया और किसान से छमा मांगने लगा किसान बोला शायद तुमने ध्यान नहीं दिया पूरे रास्ते में जितने भी फूल थें वो बस तुम्हारी ही तरफ थें सही घड़े की तरफ एक भी फूल नहीं था ऐसा इसलिए क्योंकि मैं हमेशा से तुम्हारे अंदर की कमी को जानता था और मैंने उसका लाव उठाया मैंने तुम्हारे तरफ वाले रास्ते पर रंग विरंगे फूलो के बीज बो दिये थें तुम रोज थोड़ा थोड़ा करके उन्हें सीजते रहे और पूरे रास्ते को इतना खुबसूरत बना दिया आज तुम्हारी वज़े से ही मैं फूलो को भगवान को अर्पित कर प उस किसान की तरह हमें भी हर किसी को वो जैसा है वैसा ही स्विकार करना चाहिए और उसकी अच्छाई की तरफ ध्यान देना चाहिए और जब हम ऐसा करेंगे तब फूटा घड़ा भी अच्छे घड़े से मूलेवान हो जाएगा तो दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा धन्यवाद